Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favorite YouTube channel Rai Education. Rai Education channel पर आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, UP बीएड प्रवेश 2019 के संबंध में बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ढेर सारी न्यूज़ है इंपॉर्टेंट आपके आज के न्यूज़पेपर से। जैसे काउंसलिंग तिथि होगी आज पूरी जारी, क्योंकि कल पूरा मंथन हो चुका है इस पर, तो आज पूरी है कि विश्लेषित न्यूज़ यही है आज के न्यूज़पेपर से। आज की काउंसलिंग तिथि आज जारी हो जाएगी। देश में दुकानों की तरह चल रही है बीएड कॉलेज, उस पर लगाम लगाने के लिए बहुत ढेर सारी कार्रवाइयाँ चल रही हैं, उसके बारे में बातचीत करेंगे। 10 लाख पद खाली हैं शिक्षकों के, उसमें भी इसको ऑथेंटिकेट करेंगे। और एक और न्यूज़ है जिसमें ये स्पेशलाइज्ड किया गया है कि जो बस स्पेशली फोकस्ड बीएड कॉलेज हैं उसमें अब बीएड की पढ़ाई नहीं होगी। जो कॉमन कॉलेजेस हैं जिसमें बीएड के अलावा कई डिग्री कोर्सेज चलते हैं, डिप्लोमा कोर्सेज चलते हैं, उसमें ही बीएड की पढ़ाई पढ़ाई आपकी होगी संपन्न। तो कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ को इसमें अपडेट करेंगे हम लोग बीएड से संबंधित, तो बने रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो सेशन, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसी न्यूज़ से स्टार्ट करेंगे कि आज तय हो जाएगी बीएड काउंसलिंग की तारीख, क्योंकि काफ़ी दिनों से हम लोग मशक्कत कर रहे थे। जितने भी अभ्यर्थी हैं बीएड से संबंधित, उन्होंने पाँच लाख छियासठ हज़ार लोगों ने एग्ज़ाम दिया था। बहरहाल छः लाख दस हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा था, लेकिन अब उसकी गिनती तो होगी नहीं। जितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, फिर जितने लोगों की रैंक आई होगी उस बेसिस पे उनकी काउंसलिंग होगी। तो पहले फेज़ में जो काउंसलिंग होगी, एक रैंक से लेकर पंद्रह हज़ार के लगभग जो रैंक होगी अभ्यर्थियों की, उनकी पहले फेज़ में काउंसलिंग होगी। और उम्मीद जताई जा रही थी, मैंने पहले ही आप लोगों से बोल दिया था कि पाँच तारीख जो है वो बीएड की काउंसलिंग की तारीख रखी जाएगी, और आज तीन हो गई है। तो अगर आज बहरहाल आज इस तिथि घोषित होती है तो कल या परसों की तिथि देंगी, तो पाँच तारीख ये कहीं ना कहीं अपने आप में ठीक रही है। तो हम लोगों का जो अनुमान था वो अपने आप में ठीक रहा है। तब बातचीत करते कि क्या निकलता है। रविवार को लखनऊ में एजेंसी के साथ मीटिंग करके की गई है प्लानिंग। तो सर्व सवर्णों के लिए 10% आरक्षण बीएड की काउंसलिंग में अड़ंगा नहीं बनेगा। सोमवार को काउंसलिंग की तारीख भी तय कर दी जाएगी। वहीं सवर्णों के लिए 10% आरक्षण एनसीटीई से अनुमति मिलने के बाद सीटें बढ़ने पर ही लागू होगा। इस बार बीएड की राज्य स्तरीय प्रवेश परीक्षा रुहेलखंड विश्वविद्यालय ने आयोजित की थी। 29 मई को इसकी रैंकिंग भी जारी की जा चुकी है और अब काउंसलिंग शुरू कराने की तैयारी है। काउंसलिंग की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी और इसको लेकर रविवार को परीक्षा के राज्य समन्वयक प्रोफेसर बी आर कुकरेती ने लखनऊ में नोडल एजेंसी के पदाधिकारियों के साथ मीटिंग की है। उन्होंने बताया कि सोमवार को काउंसलिंग की तिथि तय कर दी जाएगी। वहीं बीएड एडमिशन में सवर्णों को जो 10% का आरक्षण पर उन्होंने कहा है कि यह सीटें बढ़ने के बाद ही लागू होगा, इसके लिए काउंसलिंग में विलंब नहीं किया जाएगा। आगे जैसे दिशा निर्देश मिलेंगे उसके अनुसार काम होगा। तो यानी जो 10% का आरक्षण है, इनके कहने के अनुसार वो मुझे लगता है कि अभी फ़िलहाल में जब तक सीटें नहीं बढ़ाई जाती हैं आपके विश्वविद्यालयों में, वो हालांकि पहले बोल दिया गया था कि 10% आरक्षण लागू होते ही हर विश्वविद्यालय विद्यालय में आपकी सीटें इनके हिसाब से बढ़ाई जाएंगी, इंक्रीमेंट किए जाएंगे, लेकिन जैसा इनके हिसाब से बातचीत निकल कर आ रही है वैसा अभी लग रहा है कि 10% आरक्षण का लाभ इस बार सवर्णों को नहीं देखने को मिलेगा। तो आगे चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ।
अगली न्यूज़ यहाँ पे है कि देश में दुकानों की तरह चल रहे हैं बीएड कॉलेज, और इसी में जो सबसे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, सबसे ज़्यादा ट्रोल हो रहा है, वो ये चीज़ हो रही है कि 10 लाख पद खाली हैं। क्या है इसके बारे में पहले जान लें, क्योंकि इसी में लोग सबसे ज़्यादा प्रश्न इसी को लेकर कर रहे हैं कि मसौदे में कहा गया है, है एक तो शिक्षक शिक्षा संस्थान खराब हैं, दूसरे जो थोड़े अच्छे कॉलेजों से अच्छे शिक्षक आ भी रहे हैं वो इतने कम हैं कि ज़रूरत को पूरा नहीं कर सकते। स्थिति यह है कि शिक्षकों के करीब 10 लाख पद खाली हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में 60 बच्चों पर एक शिक्षक है, जबकि 30 बच्चों पर एक शिक्षक होना चाहिए। जैसा रूल में है कि एक कक्षा में 30 बच्चे हैं तो उन पे एक शिक्षक होने चाहिए, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों का हाल ये है कि 60 बच्चों पे एक शिक्षक है, जो कहीं ना कहीं आधा है। यहाँ पे कम से कम 2 शिक्षक होने चाहिए। तो इन्हीं को पूरा देखते हुए 10 लाख शिक्षकों के पद अभी खाली हैं और इनको भरा जाना चाहिए, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अगर इस पर ध्यान दिया जाए तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसी पूरी कंप्लीट करने के बाद उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पूरी अभी आपकी बची हुई है, जिसको इनको कंप्लीट करना है। इसके बाद बाकी की टीटी आपकी जैसे नए आपका जुलाई में 2 जुलाई से आपका लागू होने की कहा जा रहा है आपके नई शिक्षा नीति, तो उसको बहरहाल अगर लगाया जाएगा तो आपका यूपी टेट का एग्ज़ाम काफ़ी टफ देखने को मिलेगा। तो अभी इसे लग जाइए। और हम लोगों ने तो तैयारियां अभी सी टेट की बहरहाल शुरू कर दी हैं, सी टेट के हम लोग मॉक टेस्ट स्टार्ट कर दिए, तो उसको भी देखते रहिएगा। बाकी जो अभी चल रहे हैं जैसे शिक्षा संस्थानों के शिक्षकों से गैर शिक्षण कार्य कराए जा रहे थे, तो वो अब शिक्षक जो है वो सीमित रहेंगे अपने शिक्षा को लेकर ही, वो उनके उनसे कोई और कार्य नहीं कराया जाएगा। बाकी के जो कार्य हैं वो सेवाकर्मी या जो वहाँ पे कर्मचारी रहेंगे उनसे द्वारा कराया जाएगा, शिक्षकों से बस शिक्षण कार्य ही लिया जाएगा। विषय शिक्षकों की अभी कमी है। मसौदे में कहा गया है कि शिक्षकों की चयन प्रक्रिया गलत होने के कारण विषय के शिक्षकों की भारी कमी है। हिंदी का शिक्षक स्कूलों में गणित पढ़ा रहा है और तथा विज्ञान का शिक्षक इतिहास पढ़ा रहा है। तो ये तो सीधी सी बात स्पष्ट है कि आपके आर्ट्स विषय से जिन्होंने ये सारी कंप्लीट की है वो आपके गणित और विज्ञान पढ़ा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं क्या होगा वहाँ पे विज्ञान और गणित का हाल ये आप सभी खुद समझ सकते हैं। तो बेटर और योग्य शिक्षकों की कमी तो है ही यहाँ पे, जिसको सरकार को बहुत ही सीरियसली लेना चाहिए और इस पर कार्य करना चाहिए। और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं बदलाव की तैयारी में यहाँ पे लिखा हुआ है कि सिर्फ बीएड कराने वाले संस्थान बंद होंगे, सामान्य कॉलेजों में ही बीएड की पढ़ाई होगी। प्रारूप तैयार किया गया है कि सोशल इंस्ट्रक्टर के रूप में नियुक्त होंगे स्थानीय लोग। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति का तैयार किया है प्रारूप। दो साल का बीएड करने वाले 2029 के बाद नहीं बन सकेंगे शिक्षक। ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात यहाँ पे निकल कर आ रही है।
2030 से चार साल बीएड वाले ही हो सकेंगे नियुक्त। वर्तमान में कई जगहों पर दो साल के बीएड कोर्स भी चल रहे हैं। ऐसे दो साल का बीएड कर रहे छात्र छात्रा सतर्क हो जाएं। 2030 से शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में उनके सर्टिफिकेट की मान्यता नहीं होगी। 2030 से सिर्फ चार साल का बीएड कोर्स करने वाले छात्र छात्रा ही बन सकेंगे शिक्षक। जो बहुत ही बड़ी न्यूज़ यहाँ पे निकल कर आ रही है। अभी तक हम देख रहे थे कि 2022 से आपके जो शिक्षा मित्र बंधु हैं या शिक्षाकर्मी हैं वो नहीं होंगे। तो इसका अर्थ ये है कि 2022 से शिक्षा मित्र जो हैं वो तो रहेंगे, लेकिन नए शिक्षा मित्र नियुक्त नहीं होंगे। कहीं ना कहीं इसको लेकर भ्रमित किया जा रहा था लोगों को। और वैसे ही अब 2030 से जो हो दो साल का बीएड डिग्री वाले नहीं बन पाएंगे शिक्षक, यानी कि मतलब कि 2030 से दो साल का डिग्री कोर्स बंद हो जाएगा और चार साल का जो कक्षा बारहवीं के बाद चलेगा आपका बीएड कोर्स वही मान्य होगा। तो इसको देख लेते हैं। राज्य के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में ही बीएड की पढ़ाई होगी। बीएड की पढ़ाई सिर्फ उन्हीं कॉलेजों में होगी जहां अन्य विषयों की भी पढ़ाई होती है। जिन कॉलेजों और संस्थानों में सिर्फ बीएड की पढ़ाई हो रही है उन संस्थानों को बंद किया जाएगा। केंद्र सरकार यह बदलाव करने जा रही है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2019 में इसके प्रावधान किए गए हैं। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति के प्रारूप में स्पष्ट किया है कि चार साल का बीएड कोर्स कॉलेजों में होगा। ऐसे में जो संस्थान सिर्फ डिग्रियां बेच रहे हैं उन्हें बंद किया जाएगा। शिक्षक शिक्षा व्यवस्था की निष्ठा व गुणवत्ता के लिए जल्दी ऐसे संस्थानों को बंद किया जाएगा। 2030 तक सारे बीएड कार्यक्रमों का संचालन सिर्फ कॉलेजों में ही हो सकेगा। साथ ही देश में चल रहे हजारों रद्दी एकल शिक्षण संस्थान को जल्द ही जल्द बंद किया जाएगा। बीएड कॉलेजों में छोटे शिक्षण कार्यक्रम भी उपलब्ध कराए जाएंगे। जाने माने स्थानीय लोगों को स्पेशल इंस्ट्रक्टर के रूप में नियुक्त किया जाएगा। वे स्थानीय कला, संगीत, कृषि व्यवस्था, व्यवसाय, खेल और अन्य व्यवसायिक कौशलों की जानकारी देंगे। तो निजी जितने भी बीएड कॉलेज हैं उनमें नहीं मिलती अच्छी शिक्षा। इसी को लेकर ये अब बहुत बड़ा कदम उठाया जा रहा है कि निजी जितने भी बस पार्टिकुलर फोकस में है बीएड कॉलेज उनको बंद करने की कोशिश की जा रही है नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के द्वारा। और जिन कॉलेजों में बस बीएड के अलावा भी कोई शिक्षण कार्य होता है, कोई डिप्लोमा कार्य होता है, कोई आपके डिग्री कोर्सेज चलते हैं, तो उन पे कोई अफेक्ट नहीं पड़ेगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के प्रारूप में बताया गया है कि देश में करीब आपके तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के प्रारूप में बताया गया है कि देश में करीब सत्रह हज़ार शिक्षक शिक्षा संस्थान हैं और करीब बानवे फीसदी तो निजी हैं। उच्च न्यायालय द्वारा गठित justice J S Verma commission की रिपोर्ट ने साफ किया है कि इन संस्थानों में बड़ी संख्या में संस्थान अच्छी शिक्षा उपलब्ध कराने का भी प्रयास नहीं करते हैं। वे संस्थान व्यावसायिक दुकानों की तरह काम कर रहे हैं। यहाँ न्यूनतम पाठ्यक्रम भी पूरा नहीं किया जाता है और सिर्फ डिग्रियों की खरीद फरोख्त होती है। तो जो अपने आप में एकदम करेक्ट बात है। तो जितने भी शिक्षा संस्थान निजी तौर पर बस पार्टिकुलर फोकस करके बीएड कोर्सेज चला रहे हैं उनको सावधान होना पड़ेगा। उनके आ, अगर वो चाहते हैं कि उनका जो संस्थान है वो चलता रहे सुचारू रूप से, तो उनको कहीं ना कहीं और भी डिग्री कोर्सेज वहाँ पे चलाने पड़ेंगे और भी डिप्लोमा कोर्सेज चलाने पड़ेंगे। इसके अलावा और भी शिक्षण कार्य कराना पड़ेगा। तीन साल के प्रोबेशन के स्थायी होंगे शिक्षक। तो ये यही इसकी सबसे बड़ी चुनौती रही है। और जो शिक्षा आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2019 है उसके बारे में हमने लोगों ने तो कई वीडियोस अपलोड किए हैं उसके और आप लोगों ने अपने सुझाव दिए, हमने खुद मेल किए हैं और आप लोग भी मेल कर रहे हैं। तो जिसमें दो चीज़ सबसे ज़्यादा मांग उठाई जा रही है कि जो आपका इंटरव्यू है उसको हटाया जाए, और दूसरी जो सबसे चीज़ है तीन साल का प्रोबेशन जो वाला पीरियड है इसको हटाकर परमानेंटली वाली बात की जाए। तो कहीं ना कहीं इस पर कार्य आपका चालू हो चुका है और तीस जून लास्ट डेट है, आप उस पर फोकस कर सकते हैं और जाके N E P dot E D U at the rate N I C dot in पर आप इसको अपना जितना भी आपका चीज़ें हैं, आपको आपत्ति लगती है जितने भी आपके प्रारूप पे, तो उस पर आप वहाँ पे आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। तीस जून आखिरी तिथि है और हमने अपना कर दिया, अगर आप करना चाहते हैं तो मेल कर सकते हैं आप। तो ये सारी रही आपकी काउंसलिंग, और काउंसलिंग डेट जैसे ही फिक्स होती है आज हम आपको तुरंत वीडियो के माध्यम से आपको अपलोड कर देंगे। धन्यवाद।